नमस्कार दोस्तों, सभी साथियों का वेदा क्लासेस में एक बार फिर से स्वागत है। सभी दोस्तों को जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, एसएससी जीडी कांस्टेबल का एग्ज़ाम फरवरी में टेंटेटिव है या प्रपोज्ड किया गया है। टेंटेटिव डेट्स जो इसकी दी गई हैं नोटिफिकेशन में, वह फरवरी 2024 में बताया गया है कि इसके एग्ज़ाम्स होंगे। तो इस लिहाज से हमारे पास समय कम है, तो इसके लिए तैयारी के लिए हम मॉक टेस्ट यहाँ से शुरू करने जा रहे हैं, या इसकी तैयारी जो हम शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम क्यूज़ के माध्यम से इसका एक्सप्लेनेशन भी जानेंगे। तो आज के सेशन में हम शुरू करने जा रहे हैं। आज ही हमारा पहला सेशन है और आगे के हर सेशन ऐसे आपको मिलते जाएंगे। एक सेशन में टाइम ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग मिनिमम टेन और मैक्सिमम ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे। यहाँ पर हर सीरीज़ के लिए आपको एक नए क्वेश्चंस मिलेंगे और ये जो क्वेश्चंस हैं ये लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित हैं और सभी क्वेश्चंस को आपका आपको यहाँ पर एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा। तो आगे चलने से पहले दोस्तों, यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आगे की सभी प्रकार की क्लासेस की नोटिफिकेशन और सभी तरह की Updates आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तुम्हारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, भारत में सती प्रथा को कब प्रतिबंधित किया गया? तो भारत में सती प्रथा को कब प्रतिबंधित किया गया, यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं अठारह सौ अट्ठाईस, अठारह सौ उनतीस, अठारह सौ इकतीस या अठारह सौ पचपन में। तो भारत में सती प्रथा को अठारह सौ उनतीस ईस्वी में प्रतिबंधित कर दिया गया था और यह राजा राम मोहन रॉय के प्रयासों के प्रयासों का परिणाम था। जो राजा राम मोहन राय थे वह ब्रह्म समाज के संस्थापक भी थे। तो अठारह सौ उनतीस में इन्होंने अंग्रेजी सरकार से मिलकर और अठारह सौ उनतीस में इस पर कानून पारित करवाया कि सती प्रथा का अंत होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, कीर्ति स्तंभ स्थित कुंभलगढ़ प्रशस्ति की रचना किसने की थी? एक कीर्ति स्तंभ है और कुंभलगढ़ प्रशस्ति है, तो इन दोनों चीज़ों की रचना किसने की थी? आपके ऑप्शंस दिए गए हैं, कवि महेश ने या मंडन ने, गोविंद सिंह ने या इनमें से कोई नहीं। तो जो आपका कीर्ति स्तंभ है और कुंभलगढ़ प्रशस्ति है, इन दोनों की ही रचना कवि महेश ने की थी और मंडन के भाई नाथा ने वास्तु मंजरी की भी रचना की थी। कीर्ति स्तंभ और प्रशस्ति ये जो है ये चौदह सौ साठ ईस्वी में पूरी की गई थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, हुरडा सम्मेलन कब हुआ था? तो हुरडा सम्मेलन के लिए यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में, सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में, सत्रह सौ सात ईस्वी में या सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में। तो जो हुरडा सम्मेलन था यह सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में हुआ था और यह कब हुआ था?
यह सवाई राजा जय सिंह ने इसे करवाया था और इन्होंने जो अंतिम हिंदू राजा इन्हें माना जाता है, सवाई राजा जय सिंह को अंतिम हिंदू राजा माना जाता है, इन्होंने अश्वमेघ यज्ञ करवाया था और इन्होंने ही मेवाड़ के राणा संग्राम सिंह से मिलकर जुलाई 16-17 जुलाई को 1734 ईस्वी को भीलवाड़ा के पास हुरडा में राजपूत राजाओं का सम्मेलन बुलवाया था। और यह जो राजपूत राजाओं का सम्मेलन था जो हुरडा में हुआ था, जो कि राजस्थान में है, इसीलिए इसे हुरडा सम्मेलन कहा जाता है। और इसका जो प्रमुख उद्देश्य यदि आपसे पूछा जाए तो इस हुरडा सम्मेलन का प्रमुख उद्देश्य था मराठों को राजस्थान पर आक्रमण करने से रोकना था, क्योंकि उस समय पर जो मराठे थे बहुत तेजी से पूरे भारतवर्ष में फैल रहे थे, उनका आक्रमण फैल रहा था और वह जगह-जगह पर विजय प्राप्त कर रहे थे। तो जो राजा सवाई राजा जय सिंह थे, उन्होंने हुरडा में 1734 ईस्वी में राजपूत राजाओं का सम्मेलन बुलवाया था। ठीक है, तो उसके परिणाम स्वरूप जय सिंह ने मराठों से एक गुप्त संधि कर ली, जिसकी वजह से यह सम्मेलन भी असफल हो गया था। अगला क्वेश्चन है, छठी सदी ईसा पूर्व के सिक्कों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो छठी शताब्दी में जो सिक्के होते थे उनके बारे में कौन-कौन से कथन सत्य हैं और कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें तीन सही हैं और एक गलत है, तो वही आपको एक गलत पिक करना है। पहला ऑप्शन दिया गया है आहत सिक्के तांबे और चांदी में ढाले गए। दूसरा ऑप्शन दिया गया है सिक्कों को जारी करने का अधिकार केवल राजा के पास था। तीसरा है शासकों की प्रतिमा तथा नाम के साथ सिक्के सबसे पहले हिंद यूनानी शासकों ने जारी किए थे। और लास्ट ऑप्शन है सोने के सिक्के सर्वप्रथम कुषाण राजाओं द्वारा जारी किए गए थे। अब इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा गलत उत्तर यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन जो है वह गलत है कि सिक्कों को जारी करने का अधिकार केवल राजा के पास था। इन बातों से या इस क्वेश्चन से आपको तीन चीज़ें एकदम कंफर्म मिलने को मिली कि जो सिक्के होते थे वह तांबे और चांदी के ढाले जाते थे सबसे ज़्यादा। दूसरा है जो हिंद यूनानी शासक थे उन्होंने सबसे पहले अपने सिक्कों में शासकों के नाम और उनके प्रतिमाएं बनवाई या जिस तरह से सिक्कों में उनकी छवियां रहती थी या इमेज रहती थी। और सोने के सिक्के सर्वप्रथम या सबसे पहले कुषाण राजाओं के द्वारा जारी किए गए थे। ठीक है, तो यहाँ पर जो गलत ऑप्शन था उसके फेवर में यहाँ पर क्या कहा गया है कि जो सिक्के होते थे छठवीं शताब्दी में, यह राजा के साथ-साथ सभी व्यापारी, धनपति और नागरिकों द्वारा भी जारी किए जा सकते थे। ठीक है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन आपका यह बताया गया है कि केवल राजा के पास अधिकार था कि वह सिक्के जारी कर सकता था, इसलिए यह ऑप्शन आपका गलत हुआ।
अगला है, द्वार समुद्र किसकी राजधानी थी? ऑप्शंस दिए गए हैं होयसल, पांड्य, चेर और चोल। तो जो द्वार समुद्र थी यह होयसल वंश की राजधानी थी। ठीक है, होयसल वंश की राजधानी यह थी। अगला क्वेश्चन है, सचिंद्र बोस द्वारा डिजाइन किया गया कलकत्ता फ्लैग किस वर्ष कलकत्ता में फहराया गया था? तो जो कलकत्ता में यह इंडियन नेशनल मूवमेंट या कह सकते हैं कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के समय की बात है, जब सचिंद्र बोस ने एक फ्लैग डिजाइन किया था और उसे 1906 में कलकत्ता में फहराया गया था। अगला क्वेश्चन है, 1991 से 2001 के दशक के दौरान भारत के किस राज्य की जनसंख्या वृद्धि सबसे कम दर्ज की गई थी? आंध्र प्रदेश, ओडिशा, केरल या इनमें से कोई नहीं। तो जैसे कि जो, जो सेंसस होता है या जनगणना होती है वह प्रत्येक 10 वर्ष के बाद होती है। तो इस जो 10 वर्ष प्रत्येक 10 वर्ष के बाद होती है जिसे हम एक दशक कहते हैं। तो उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के दशक की बात की कर रहा है कि इसमें सबसे कम जो जनसंख्या वृद्धि है वह कब किस राज्य में सबसे कम थी? तो यहाँ पर सही उत्तर होगा केरल में सबसे कम दर्ज की गई थी और यह जो वृद्धि थी केवल 9.4% थी उस समय पर। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए कथन एवं कारण को ध्यानपूर्वक पढ़िए। यहाँ पर कथन दिया गया है, भारत के उत्तर में अवस्थित लद्दाख एक शीत मरुस्थल है। यह कथन बिल्कुल सही कहा गया है क्योंकि जो हमारा लद्दाख है यह हिमालय की तरफ है जो कि हमारे उत्तर में स्थित है, और जम्मू कश्मीर लद्दाख यह एक तरह का मरुस्थल है, लेकिन बर्फीला होने के कारण इसे शीत मरुस्थल कहा जाता है। कारण क्या है इसका कि लद्दाख हिमालय के वृक्ष छाया क्षेत्र में अवस्थित है। तो यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं, कथन सही है, कारण भी सही है तथा कारण कथन की सही व्याख्या करता है। यह ऑप्शन बिल्कुल सही लग रहा है। दूसरा ऑप्शन है कथन सही है, कारण सही है तथा कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता, जबकि ये बात गलत हो गई क्योंकि जो कारण है वह कथन की व्याख्या कर रहा है, और चूंकि ये दोनों ही जो कथन कारण दोनों हैं वह दोनों ही सही हैं, इसलिए ये दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जा रहे हैं क्योंकि एक में कारण को गलत बता रहे हैं, दूसरे में कथन को गलत बता रहा है। तो यहाँ पर यदि हम देखते हैं तो पहला उत्तर आपका सही होता है। नौवां क्वेश्चन है, यदि किसी स्थान पर सुबह आठ बजे ज्वार आता है तो अगला उच्च ज्वार किस समय आएगा? जो ज्वार आता है या जो ज्वार भाटा आते हैं, जो ज्वार आता है वह प्रत्येक 25 मिनट के अंतराल पर आता है किसी समय पर। तो यहाँ पर जब 8 बजे किसी स्थान पर ज्वार आ रहा है तो अगला उच्च ज्वार वहाँ पर 25 मिनट के बाद या कह सकते हैं कि आठ बजकर पच्चीस मिनट को आएगा।
अगला क्वेश्चन, संविधान निर्माण प्रक्रिया में कुल कितनी राशि खर्च की गई थी? 6.4 करोड़ रुपए, 3.6 करोड़ रुपए, 5.5 करोड़ रुपए, इनमें से कोई नहीं। तो जो संविधान निर्माण था या जो संविधान सभा की टोटल बैठक चली थी, जो संविधान हमारा 2 साल 11 महीने और 18 दिन में बनकर तैयार हुआ था, उस प्रक्रिया में टोटल 6.4 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। ठीक है, और जो हमारी संविधान सभा थी, इसका गठन, संविधान सभा का गठन 6 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का गठन किया किया गया था। सिक्स ऑफ दिसंबर 1946 को इसका गठन किया गया था और इसकी जो पहली बैठक थी वह नाइन्थ ऑफ दिसंबर 1946 को इसकी पहली बैठक की गई थी। यह क्वेश्चन भी संविधान सभा से काफ़ी पूछे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिएगा। तो आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं आपसे हम अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।